अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज मैं लेकर आई हूँ बिल्कुल ऑथेंटिक गाँव की रेसिपी, जो कि पालक दाल की रेसिपी है और या फिर आप कह सकते हैं दाल पालक की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी होता है। इस रेसिपी को लास्ट तक एंजॉय कीजिएगा और मेरी रेसिपी अगर पसंद आती है तो लाइक भी कीजिए और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने आधे किलो जो है वो पालक लिया है और इसी के साथ ही मैंने सोया लिया है, यानी कि जो इस तरीके का दिखता है ना वो मैंने एक मुट्ठी लिया है। इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी पालक में। तो मैंने पहले अच्छे से वॉश कर लिया है, आप चाहे तो काट कर वॉश कर सकते हैं या फिर वॉश करके मेरी तरह इस तरीके से आप काट सकते हैं। तो इस तरीके से बस बारीक बारीक काट लेना है और रफली भी काट सकते हैं क्योंकि इसको कुकर में गलाना है। तो अच्छे से आप ना छोटे छोटे पालक ही लेना है, इसी तरीके से जैसे मैंने लिया है। इसको साइड कर देना है और मैंने हाफ़ कप जो है वो दाल लिया है, मैंने दो रंग की दाल लिया है। तो यहाँ पे देखिए एक कुकर रख देना है और इसके ऊपर मैंने दो चम्मच भर के ते, तेल डाल देना है। हाफ़ टी स्पून मैंने यहाँ पे जीरा डाल दिया है। जब जीरा चटक जाए, ध्यान रखेंगे गरम तेल में जीरा को डालना है। चार से पाँच लहसुन की कलियाँ मैंने डाल दिया है और इसी के साथ में दो बड़े साइज़ के मैंने प्याज को इसमें डाल दिया है स्लाइस में काट कर और अच्छे से इसको भी इस तरीके से फ्राई करेंगे। एक मिनट के बाद जो है मैंने यहाँ पे छः हरी मिर्च को डाल दिया है, इसको भी साथ में ही फ्राई करना है। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से इसको फ्राई करने के बाद जो है मैंने यहाँ पे दाल को वॉश कर लिया है। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो रंग की दाल लिया है, जैसे कि मसूर की और मूंग मूंग दाल की। तो यहाँ पे आप चाहे तो सिंगल दाल भी ले सकते हैं, जैसे कि मूंग की या फिर मसूर की भी ले सकते हैं, या इसके जगह पे आप चने की दाल भी डाल सकते हैं। लेकिन इस दाल की जो इतना टेस्टी होता है ना, दो रंग की मिक्स करके बहुत ही अच्छा लगता है टेस्ट। तो यहाँ पे देखिए बस नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और हाफ़ टी स्पून यहाँ पे हल्दी भी डाल देना है, हाफ़ टी स्पून यहाँ पे धनिया का पाउडर भी डाल देना है, साथ में इसको भूनना है। तो दो से तीन मिनट लगेंगे आपको मसाले के साथ में दाल को फ्राई करने के लिए। और इसी के साथ में यहाँ पे देखिए मैंने पालक डाल दिया है, जो काट कर रखा है इसमें डाल देंगे और डालने के बाद जो अच्छे से इसमें एक दो हाथ इसी तरीके से घुमाएंगे। पालक में बहुत ज़्यादा पानी होता है इसलिए बहुत जल्दी इसमें गलने लगता है, यानी कि सॉफ्ट होके नीचे बैठने लगता है। तो आप देख सकते हैं कितना क्वांटिटी दिख रहा था ना, और फिर धीरे धीरे नीचे आ, आता रहेगा। उसके बाद जो है सारे पालक आप इसी तरीके से डाल देंगे, उसके बाद मिक्स कर देना है। मैंने हाफ़ कप पानी भी डाल दिया है और उसके के बाद जो है एक से दो मिनट भुनने के बाद जो है इसके लिड को लगा देना है। चार सीटी के बाद जो है इसके ढक्कन को हटाएंगे। उसके बाद देखिए इसको अच्छे से कोई सा भी आप घोटने वाला ले सकते हैं, जैसे गांव में बिल्कुल दाल घोटते हैं ना उसी तरीके से आपको, क्योंकि इसका दाल ही तो बना रहे हैं ना, क्योंकि साग वाली दाल हो गई या फिर आप दाल वाली साग बोल सकते हैं, दोनों ही बोल सकते हैं। इसको अच्छे से इसको घोट लेना है, दो से तीन मिनट लगेंगे घोटने में। एक रंग अच्छे से जब मिक्स हो जाएगा फिर मैंने यहाँ पे हाफ कप और पानी ऐड किया है।
अपने हिसाब से आप थिकनेस रखें, जितना आपको गाढ़ा पसंद है दाल उस हिसाब से आप रख सकते हैं। उसके बाद देखिए अच्छे से घोटने के बाद जो है इसको साइड कर देना है और मैंने यहाँ पे अच्छे से उबाल लिया था, उसके बाद साइड किया था। उसके बाद देखिए मैंने एक डब्बू रख दिया है गैस के ऊपर, उसमें यहाँ पे मैंने दो चम्मच के करीब जो है तेल डाल दिया है। और उसके बाद जो आप कोई सा भी बड़ा बर्तन भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे आठ जो है लहसुन की कलियाँ गरम तेल में डाल दिया है और हाफ़ टी स्पून यहाँ पे मैंने डाला है सरसों, हाफ़ टी स्पून से कम है और हाफ़ टी स्पून मैंने यहाँ पे जीरा भी डाल दिया है। इसी के साथ में दो लाल सूखी मिर्ची डालेंगे और यहाँ पे देखिए बस ये अच्छे से कलर चेंज हो जाएगा, यानी कि गोल्डन कलर जब आ जाएगा उसके बाद जो है साग में यानी कि दाल में जो है तड़का लगा देंगे। तो इस तरीके से जो है तड़का लगा दीजिए, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। उसके बाद जो है आप इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए, इतना टेस्टी लगेगा। आप इसको चावल के साथ इंजॉय कीजिए, बहुत ही अच्छा लगता है। रोटी से अच्छा चावल के साथ लगेगा। तो आप एक बार ज़रूर इस तरीके की रेसिपी इंजॉय कीजिए और साथ में जो है ना प्लेट ज़रूर सजाइएगा, जैसे कि प्याज है, मैंने इस तरीके से काटा है, पापड़ है और अचार है, मैंने मिर्च और आम की भी अचार लिया है। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, उसके बाद बताइए, आप इसके दीवाने हो जाएंगे, यकीन माने पेट भर के खाना खाएंगे अगर इसी तरीके से आप बनाएँ तो। मुझे तो बहुत ही पसंद आया था, इसलिए मैंने खा लिया है। आप भी इंजॉय कीजिए और हेल्दी खाना खाइए, स्वस्थ रहिए और मेरे चैनल को जल्दी जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। कमेंट में बताइएगा कि कैसी लगी है। Thanks for watching, bye bye, अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।